दोस्तों नमस्कार। Nitish Kumar कुछ दिनों पहले दिल्ली गए थे। जब वो दिल्ली गए थे तो jp nadda पटना थे, यानी jp nadda पटना आए और nitish बाबू दिल्ली निकल गए। jp nadda से मुलाकात नहीं हुई। बताया जाता है कि jp nadda कुछ अहम बातों पर मंथन करने के लिए आए थे, लेकिन Nitish Kumar पूरी तरह से कन्नी काट गए, दिल्ली चले गए। और दिल्ली भी गए तो उन्होंने जो चर्चाएं ऐसी हैं कि जल्दी चुनाव कराने की, बिहार में वक्त से पहले चुनाव कराने की चर्चाएं की हैं। चर्चाएं कहां की हैं ये Nitish Kumar जाने, लेकिन खबर ये आ रही है, सोर्सेस के हवाले से खबर ये आ रही है कि अमित शाह Nitish Kumar का इंतजार करते रह गए। अमित शाह Nitish Kumar के साथ बैठना चाहते थे, मीटिंग करना चाहते थे, लेकिन Nitish Kumar अमित शाह से मिलने के लिए नहीं गए। Nitish Kumar ने अमित शाह को वक्त नहीं दिया। अमित शाह चाहते थे बिहार पर मंथन हो जाए, ये समझ लिया जाए कि आगे कैसे काम करना है, झारखंड पर थोड़ी बातचीत हो जाए, क्योंकि Nitish Kumar झारखंड में चुनाव लड़ने की तैयारी कर रहे हैं। दूसरा, चिराग पासवान के तेवर बदले हुए हैं, तो इन तमाम बातों पर जरा चर्चा हो जाए, तस्वीर साफ हो जाए। Nitish Kumar की चुप्पी को तोड़ने की कोशिश थी, लेकिन दोस्तों Nitish Kumar चुप हैं, Nitish Kumar बोल नहीं रहे, कुछ नहीं कह रहे। जब Nitish Kumar से पत्रकारों ने तमाम सवाल पूछे, jp nadda से मुलाकात ना करने पर सवाल पूछे, तो nitish ने कहा कि मैं किसी तरह की कोई सफाई अब नहीं दूंगा। और जाहिर सी बात है दोस्तों कि Nitish Kumar एक बार फिर चुप है, Nitish Kumar बोल नहीं रहे। पटना में होते हैं नहीं बोलते हैं, दिल्ली जाते हैं नहीं बोलते हैं, चुप हो गए हैं बिल्कुल। और बिहार की राजनीति ये बताती है कि Nitish Kumar जब चुप होते हैं तो फिर उनके फैसले बोलते हैं। अब हाल ही में एक मीटिंग थी, उस मीटिंग में Nitish Kumar ने डिप्टी सीएम विजय सिन्हा को नहीं बुलाया। विजय सिन्हा जिस विभाग की बैठक थी पथ निर्माण की, उसके मंत्री विजय सिन्हा हैं, और उसी मीटिंग में विजय सिन्हा नहीं बुलाए गए, Nitish Kumar ने मीटिंग कर ली। अब दोस्तों ये समझना हम चाहते थे कि आखिर Nitish Kumar और अमित शाह के बीच में क्या हो गया। तो जो अंदर से खबर निकलकर सामने आई वो ये कि जब पूर्व एमएलसी मनोरमा देवी के ठिकानों पर छापेमारी हुई, संजीव हंस के ठिकानों पर छापेमारी हुई, बिहार में ईडी, एनआईए और इनकम टैक्स की रेट्स लगातार पड़ रही हैं, तो Nitish Kumar अमित शाह से नाराज क्यों नहीं होंगे? क्योंकि अब दुनिया जानती है, ये कोई बताने की बात नहीं कि तमाम एजेंसियां किसके कंट्रोल में आती हैं। और Nitish Kumar इसी वजह से नाराज हैं कि उनकी अनुमति के बिना, जब वो गठबंधन में हैं, उनकी बात सुने बिना इस तरह से छापेमारी क्यों की गई। चलिए, बिहार को विशेष राज्य का दर्जा नहीं दिया, संविधान की नौवीं अनुसूची में आरक्षण की बढ़ी हुई सीमा को शामिल नहीं किया, दो डिप्टी सीएम के फॉर्मूले से आप पीछे नहीं हटे, मान लिया, कोई बात आपने नहीं सुनी, लेकिन करीबियों पर छापेमारी, Nitish Kumar के वो करीबी जो उनके लिए आंख नाक कान है, उन पर छापेमारी।
आखिर ये कौन सा गठबंधन है, ये किस तरह की कार्रवाई है? अब दोस्तों जाहिर सी बात है कि nitish kumar इस तरह के एक्शन से नाराज हैं, खफा हैं, उनको अच्छा नहीं लग रहा, उनको खराब लग रहा है, बुरा लग रहा है कि ऐसा क्यों हो रहा है। और लोग कहते हैं कि इसी वजह से nitish kumar ने ना नड्डा से मुलाकात की, ना अमित शाह से मुलाकात की, ना प्रधानमंत्री से मुलाकात की। अमित शाह बैठे रह गए, इंतजार करते रह गए कि nitish आएंगे, nitish आएंगे, nitish kumar नहीं आए। और अब दोस्तों nitish kumar जिस तरह से बिहार की राजनीति में कुछ अनोखा करने की तैयारी कर रहे हैं, कुछ अलग करने की तैयारी कर रहे हैं, जल्दी चुनाव क्यों चाहते हैं nitish kumar? Nitish kumar ये क्यों चाहते हैं कि तय वक्त से पहले चुनाव हो, मौजूदा जो विधानसभा है वो भंग हो जाए, चुनाव पहले हो जाए? कुछ तो बात है दोस्तों, कुछ तो रीजन है, कुछ तो चल रहा है। Nitish kumar का दिल्ली जाना अचानक, कोई प्लान नहीं था, अचानक दिल्ली जाना, लौट भी आना, किसी से बातचीत ना करना, मुलाकात ना करना, कोई बयान ना देना, बिल्कुल चुप हो जाना, ये जो तमाम घटनाएं हो रही हैं, इन घटनाओं की कड़ियों को जब जोड़िए तो पता यह चलता है कि nitish kumar तेजस्वी और पीके की जो बढ़ती हुई लोकप्रियता है उससे घबरा गए हैं। Nitish kumar को लगने लगा है कि अब भारतीय जनता पार्टी के साथ रहना नुकसान करवा सकता है, बड़ा नुकसान करवा सकता है। इसीलिए nitish kumar अब अपनी अलग राहें तलाशनी शुरू कर रहे हैं, ऐसा बिहार में चर्चा है और बहुत तेज चर्चा है। अब ये फैसला कब होगा? नवंबर में होगा, महाराष्ट्र और झारखंड का परिणाम आने के बाद नवंबर में हो जाएगा, दिसंबर में हो जाएगा। और क्या nitish kumar महाराष्ट्र और झारखंड के चुनाव के साथ ही बिहार का चुनाव चाहते हैं, या फिर nitish kumar दिल्ली चुनाव के साथ बिहार का चुनाव चाहते हैं? अब ये दोस्तों nitish kumar के मन की बात है, आजकल वो मन की बात बता नहीं रहे हैं, चुप हैं। अब देखना होगा nitish kumar क्या फैसला लेते हैं, nitish kumar किसके साथ जाते हैं, क्या नया अलायंस बनाएंगे या फिर बिहार में कोई नई राजनीति जन्म लेने वाली है? क्या nitish और चिराग एक साथ आने वाले हैं? कोई तीसरा फ्रंट तैयार होने वाला है? खबरें तमाम हैं दोस्तों, सियासी गलियारों में पटना से लेकर दिल्ली तक खबरें खूब हैं। अब बस इंतजार कीजिए कि nitish kumar किस दिन राजभवन जाते हैं। दोस्तों इस वीडियो पर आपकी जो भी राय हो, अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और ulta chasma uc को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।